हे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS Education YouTube channel पे। तो आज की जो अपडेट है वो है National Institute of Electronics and Information Technology की तरफ से आ रही है। तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, तो आप लास्ट तक इस वीडियो में हमारे साथ बने रहिए। इसमें हम काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर नए हैं इस चैनल पे आप, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में काफ़ी सारे इसी तरह बेहतरीन अपडेट इस पर आते रहते हैं। और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो है पल पल की अपडेट आप तक टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्त, दोस्तों, ये वैकेंसी यहाँ पे डिस्कस करने का मकसद ये है कि इसका डेट को जो है एक्सटेंड कर दिया गया। तो चलिए जो एक्सटेंशन नोटिस है उसको देखते हैं, इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कि इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो start date for submission of application की बात करें तो 26 फरवरी 2020 को स्टार्ट हो चुका है इसका एप्लीकेशन फिलअप होना। उसके बाद लास्ट डेट फॉर सबमिशन जो रखा गया था पहले वो 26 मार्च रखा गया था, लेकिन इसको एक्सटेंड करके जो है फर्स्ट जून 2020 यानी 1 जून 2020 कर दिया गया है। तो अगर आप किसी कारणवश अभी तक अप्लाई नहीं किए हैं और करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके डायरेक्ट आप इस, इनके वेबसाइट पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करें इसमें आगे की स्टेप्स फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की, तो सारी के सारी जितने भी डिटेल्स होंगे, फीस से रिलेटेड डिटेल होंगे, एज क्राइटेरिया या जितने भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, सारे के सारे हम ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसमें जाकर डिस्कस करेंगे। तो चलिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे चलते हैं इसके। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे हम आ चुके हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ कितनी वैकेंसी निकाली गई है। तो सबसे पहले हम बात करें पहले पोस्ट की तरफ चलते हैं, तो ये है Scientist B की पोस्ट है, जिसका लेवल 10 की आपको जो है सैलरी मिल जाएगी। यहाँ पे देखें तो टोटल वैकेंसी जो है 288 पोस्ट पे निकाली गई, जिसमें से अनरिजर्व के लिए 119 है, एससी के लिए 43, एसटी के लिए 21 और ओबीसी के लिए 77, बाकी ईडब्ल्यूएस के लिए 28 पोस्ट है। उसके बाद बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो सेकेंड नंबर की वैकेंसी है ये है आपका साइंटिफिक या टेक्निकल असिस्टेंट ए की, ग्रुप बी की जॉब है ये। इसमें लेवल 6 की आपको जो है पे मैट्रिक्स मिल जाएगी। उसके बाद बात करें वैकेंसी की तो 207 यानी 207 यहाँ पे पोस्ट है, जिसमें कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप पोस्ट देख सकते हैं। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ होता है किसी भी वैकेंसी के लिए। तो इसमें सबसे पहला जो पोस्ट है वो Scientist B की पोस्ट है। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करते हैं तो इसमें इन्होंने कहा है कि बी बीटेक आपके पास होना चाहिए, या नहीं तो आपने department of electronic and accreditation of computer courses B level के किए होने चाहिए, या बाकी और भी चीज़ें दी हुई है। मेन मेन मैं यहाँ पे डिस्कस कर देता हूँ, जैसे कि एमएससी मांगा हुआ है, अगर आपने एमएससी किया है, या फिर masters degree in computer application में किया हुआ है, या मास्टर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी यानी एम ई एम टेक किया हुआ है, या फिर आप मास्टर्स डिग्री इन फिलोसफी में किया हुआ है, एम फिल किया हुआ है।
अब कौन कौन से फील्ड में आपने किया हुआ है, तो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि इलेक्ट्रॉनिक्स में किया हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में आपने डिग्री किया हुआ है, कंप्यूटर साइंस में किया हुआ है, या फिर कम्युनिकेशन में किया हुआ है, कंप्यूटर एंड नेटवर्किंग सिक्योरिटी में किया हुआ है। तो बाकी जितने भी डिटेल हैं वो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, नोटिफिकेशन में सब डिटेल में दिया हुआ है। दूसरे पोस्ट की यानी साइंटिफिक या टेक्निकल असिस्टेंट ए की, तो अगर आपके पास M S C, M S, M C A, B B tech आपने किया हुआ है किस फील्ड में, तो यहाँ पे फील्ड मेंशन किया हुआ है इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन में, कंप्यूटर साइंसेज में, उसके बाद कंप्यूटर एंड नेटवर्किंग सिक्योरिटी में, सॉफ्टवेयर सिस्टम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर इंफॉर्मेटिक्स में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब the candidate should have obtain the essential qualification on the date of closing of applications. तो यहाँ पे अब जो बढ़ाकर इसको 1 जून 2020 कर दिया गया, तो वहाँ तक आपका डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। एक्सपीरियंस की बात करें तो कोई एक्सपीरियंस यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है, फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट जो है आपका लास्ट डेट जब तक फॉर्म फिलअप का है उस समय तक काउंट किया जाएगा आपका। इसमें अगर हम बात करें सबसे पहले अपर एज की, तो साइंटिस्ट बी एंड साइंटिफिक या टेक्निकल असिस्टेंट ए यानी कि दोनों ही पोस्ट के लिए जो है थर्टी ईयर्स मांगा गया। अनरिजर्व्ड और ई डब्ल्यू एस से आप बिलोंग करते हैं तो एस सी एस टी हैं तो थर्टी फाइव ईयर्स आपको मिल जाएगा मैक्सिमम एज। उसके बाद ओ बी सी नॉन क्रिमिनल है तो थर्टी थ्री ईयर्स आपको मिल जाएगा। बाकी आप पी डब्ल्यू डी और बाकी एक्स सर्विस मैन है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आगे इसमें इंपॉर्टेंट अगर इन्फॉर्मेशन की हम बात करें तो बात कर लेते हैं जो आपका पोस्टिंग कहाँ पे किया जाएगा। तो आपका पोस्टिंग जो है the person selected may be posted anywhere in the India, मतलब आप जो है इंडिया में कहीं भी पोस्टिंग आपको मिल सकती है। उसके बाद आगे हम देखते हैं how to apply. तो बाकी आपको जो है इस वेबसाइट पे जाके अप्लाई करना है या डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से डायरेक्ट जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। आगे इसमें इंपॉर्टेंट बात करें तो बाकी तीन स्टेप में इसका रजिस्ट्रेशन स्टेप है। पहला विथ ईमेल आईडी से आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, सबमिट ऑफ एप्लीकेशन डिटेल पूरा का पूरा आपको देना पड़ेगा स्टेप टू में। तीसरे स्टेप में आप जो है पेमेंट करेंगे यहाँ पे ऑनलाइन। चेकलिस्ट यहाँ पे दिया है कि the following should be kept handy before applying online, ठीक है। सबसे पहले आप जो है फी पेमेंट करने के लिए क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग की व्यवस्था लेकर वहाँ बैठें। उसके बाद स्कैन इमेज और फोटोग्राफ अलॉन्ग विद सिग्नेचर, ठीक है, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। साइज इसका आपका लेस देन फिफ्टी के बी होना चाहिए as per instruction in section eight point five. उसके बाद बात करें स्कैन कॉपी आपके पास डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट का होना चाहिए, सर्टिफिकेट इसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन का, फोटो आईडी, कास्ट सर्टिफिकेट, बाकी जितने भी एप्लीकेबल हैं आपके केस में आप सब जो है यहाँ से पढ़ के और उसको तैयार रखें फॉर्म फिल करने से पहले। उसके बाद चॉइस ऑफ सेंटर की बात करें, जो रिटन एग्जाम आपका लिया जाएगा उसका सेंटर जो है इतना दिया हुआ है, इसमें से आप जो है सेंटर फिल कर सकते हैं। तो आप जब फॉर्म फिल करेंगे तो वहाँ पे इसी में से सेंटर आपको चुनना पड़ेगा। एडमिशन फी की बात करते हैं तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको जो एट हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। अगर आप S C, S T, P W D या फिर वुमेन कैंडिडेट हैं तो आपको कोई फ़ी पे नहीं करना पड़ेगा। जो है आप केवल और केवल ऑनलाइन पेमेंट मोड से कर सकते हैं। अगर आप कैश में, डिमांड ड्राफ्ट या पे ऑर्डर या फिर चेक में या चालान में करना चाहते हैं तो एक्सेप्टेड नहीं होगा। उसके बाद बात करें आगे सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस में लिखा हुआ है कि selection will be done through our written examination and interview for scientist B post, यानी साइंटिस्ट बी की जो पोस्ट है उसके लिए आपका रिटन एग्जाम होगा, उसमें आप क्वालिफाई करेंगे, फिर आपको जो है इंटरव्यू देना पड़ेगा।
And only through written examination for scientific या टेक्निकल असिस्टेंट ए पोस्ट। तो इसके लिए केवल और केवल क्या होगा, आपका रिटन एग्जाम लिया जाएगा। रिटन एग्जाम होगा ओ एम आर बेस्ड होगा, तीन घंटे का पेपर होगा और उसमें जो है आपका केवल और केवल इंग्लिश मीडियम में ही क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। उसके बाद ये जो रिटन एग्जाम होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, ओ एम आर बेस्ड, ठीक है। The question paper for the written exam will consist of 65% question from technical area, यानी पैंसठ परसेंट क्वेश्चन आपके टेक्निकल एरिया से पूछे जाएंगे और पैंतीस परसेंट क्वेश्चन जो है जेनेरिक एरिया से पूछे जाएंगे। यानी कि आप टोटल जो है एक सौ बीस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें अठहत्तर क्वेश्चन जो होंगे टेक्निकल एरिया के होंगे जैसे कंप्यूटर साइंस के, और बयालीस क्वेश्चन ऐसे होंगे जो जेनरिक एरिया के। तो देखते हैं इसका सिलेबस क्या क्या है। अब जेनरिक एरिया में क्या क्या पूछेगा आपसे, तो लॉजिकल रीजनिंग पूछेगा, एनालिटिकल रीजनिंग पूछेगा, उसके बाद आप क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव एबिलिटीज और जनरल एप्टीट्यूड आपसे पूछा जाएगा। टेक्निकल एरिया का जो सिलेबस है वो मैं आगे डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। उसके बाद बात करें इसमें तो every question will carry one mark, एक मार्क का सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन हैं एक एक मार्क्स के क्वेश्चन होंगे और इसमें निगेटिव मार्किंग जीरो पॉइंट टू फाइव की होगी। उसके बाद बात करें कि मिनिमम जो परसेंटेज क्वालिफाई करने के लिए रिटन एग्जाम में रखा गया है, पचास परसेंट रखा गया जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए, चालीस परसेंट ओ बी सी के लिए और तीस percent S C S T P W D category candidate के लिए रखा गया है। जो कट ऑफ मार्क्स जो आएगा वो पूरा का पूरा जितने भी ओवरऑल मार्क्स होंगे उसमें निकाला जाएगा, ठीक है। जो आपका टेक्निकल जेनेरिक कंबाइंड दोनों को मिला करके वहाँ पे कट ऑफ जो है निकाला जाएगा। यहाँ पे जितने इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं सारे के सारे जो है आप डिटेल में पढ़ लीजिए अप्लाई करने से पहले। बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं। अब यहाँ पे जो जो आपको सर्टिफिकेट लेंगे वो सारे के सारे यहाँ पे दिए हुए हैं, मेंशनड है, वो सारे के सारे आप जाकर यहाँ से देख सकते हैं। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करके पूरा फुल नोटिफिकेशन आप पढ़ सकते हैं। यहाँ बात करते हैं syllabus for scientist B post के लिए क्या क्या सिलेबस रखा गया है। तो सबसे पहले जेनेरिक जो होगा आपका पैंतीस परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो टेक्निकल है कंप्यूटर साइंस से सिक्सटी फाइव परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ड्यूरेशन देखें तो थ्री आवर्स का ड्यूरेशन आपको मिल जाएगा, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन वन ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे। तो अगर बात करें इसमें तो आपका जेनेरिक में जो है लॉजिकल रीजनिंग पूछा जाएगा, एनालिटिकल रीजनिंग पूछा जाएगा, उसके बाद क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव एबिलिटीज पूछा जाएगा, जनरल एप्टीट्यूड का क्वेश्चंस पूछा जाएगा। अब बात करते हैं टेक्निकल पेपर की, जिसमें पैंसठ परसेंट आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड, उसमें जो है प्रोबेबिलिटी स्टैटिक्स, कॉम्बिनेटोरिक्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद डिजिटल लॉजिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर से क्वेश्चन होंगे। उसके बाद इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के कुछ बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। बाकी आप यहाँ पे डिटेल में देख सकते हैं कौन कौन से टॉपिक इसमें दिए हुए हैं। एनालॉग एंड डिजिटल कम्युनिकेशन आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद आगे बात करें तो programming and data structures, algorithm, उसके बाद कंपाइलर डिजाइन पूछे जाएंगे आपसे, ऑपरेटिंग सिस्टम, डाटाबेस, उसके बाद information system and software engineering, उसके बाद कंप्यूटर नेटवर्क्स, वेब टेक्नोलॉजीज, उसके बाद cyber security and emerging technologies के बारे में पूछे जाएंगे, क्लाउड टेक्नोलॉजी, ये सारे के सारे डिटेल में आप जो है देख सकते हैं यहाँ पे इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक आपसे पूछे जाएंगे, इसी के अनुसार आप तैयारी करें। अगर हम बात करें अगले जो है साइंटिफिक या टेक्निकल असिस्टेंट ए पोस्ट के लिए, तो इसका भी तीन आवर्स का एग्जाम होगा। उसमें जो 120 नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके जो टॉपिक है इसमें भी जेनरिक 35% क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि लॉजिकल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग, उसके बाद quantitative and qualitative abilities and general aptitude के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। पैंसठ परसेंट क्वेश्चन आपके टेक्निकल से रहेंगे, कंप्यूटर साइंस, बाकी जो भी सिलेबस है वो सेम यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप जाकर के डिफरेंट डिफरेंट जितने भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो सारे के सारे आप यहाँ से पढ़ सकते हैं डाउनलोड करके। दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा और कमेंट जरूर कीजिए। इससे रिगार्डिंग अगर कोई भी आपके पास डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर मेंशन करें। Thanks for watching this video.